और चलिए आप खबरों में आगे बढ़ेंगे बात करेंगे यहां क्याबिनेट की बैचक की वसुंद्रा क्याबिनेट की बैचक 18 जुलाई को सुभा 11 बजे होगी जहां क्याबिनेट की मीटिंग रखी गई है और इसी मीटिंग में कई एहम फैसलों पर मोहर भी लग सकती है इससे पहले राजे क्याबिनेट ने सर्किलेशन के ज़रिये तीन फैसले की हैं इसके तहट निजी शेत्र में एपेक्स विश्विद्याले की स्थापना होगी और साथी इसके लिए मौनसून सत्र में विधान सभा में अध्यादेश रखा जाएगा जो की पारित होने पर वि चुकी थी लेकिन ये मामला अगली बार पूर्ण क्याबिनेट की बैठक में रखा जाएगा महीं सर्किलेशन के जर्ये ये निर्णे नहीं होगा वहीं परिटन एकाई या फिर होटेल के पास आवेदक को रियायती दर पर भूमी मिल सकेगी इसकी संबंदित नियम में अब LSG और UDH साथी राजर स्वेभाग संचोधन कर सकेगा वहीं बारा तहसील और उप तहसीलों के लिए भी आदेश जारी किये गए हैं और ज्यादा जानकारी के लिए सीधा रुख करेंगे नियूस रूम का जहां हमारे संबादाता रितुराज इस वक्त मौशूद हैं रितुराज किस तरह के यहां प्रस्ताव रखे जा सकते हैं कितने प्रस्तावों के पारित हूरी की उम्मीद है अभी फिलाल कैबिनेट सचिवाले ने एक नोटिस जारी किया है कि 18 जुलाई को सुबह 11 बजे कैबिनेट की बैठक है और इसके तुरंत बाद मंत्री परिशत की बैठक है जो की माना जारा है कि करीब आदा गंटे बाद मंत्री परिशत की बैठक शुरू होगी इसमें जो एहम मसला है जो संभुत आयम आना जा रहा है इस बार की कैबिनेट की बैठक में रखा जाएगा वह यह की 34 संतान होने पर अब तक सरकारी कर्मचारियों को निलमन की प्रतार्णा जहलनी पड़ती है वह प्रतार्णा वापस लेने को लेकर विचार हो सकता है इस ब अनुमोदन हुए हैं उनमें खास है कि परेटन एकाईयों या होटल के आसपास जो भूमी है उसको अगर लेना चाहे कोई बड़ा होटल उद्यमी तो वह ले सकता है बश्रते जो यूडी एच एलेस जी और जो अन्य विभाग है इन तीन विभागों की सहमती हो और उस पे बूरुपांतरन के जो नियम है वो लागू नहीं हो और बूरुपांतरन परणी वरतन की उनको इजाज़त दी जा सके तो ऐसी एक कमेटी उसका निर्दारन करेगी तो काफी शितिलन की गई है इस मामले में और इसके लिए तरह तरह चर्चाओं का दोर भी शुरू हो चु 2002 का ये कानून है और अब इसमें बदलाव किया जा रहा है इसकी जरूरत क्यों महसूस की गई देखे ये अकसर माना जाता है कि जो चोथी संतान होती है चाय से वो एक पतनी से हो या दू पतनी से हो इसको लेकर सरकारी कर्मचारियों का डेलिगेशन कई बार मिल चुका है और विदायकों के एक बड़े वर्ग की यह मांग है कि जिस तरह से तीसरी संतान होने पर शिथिलन दी गई थी नियोंगों में पहले जो वेतन विर्दी थी वह रुप जाती थी एसी आर में प्रतिकुल टिपणी की जाती थी दो बार की वेतन विर्दी रोग दी जाती थी तो इस तरह से ही यह चोथी संतान होने पर भी यह शिथिलन दे और चुकि यह चुनावी वर्ष है इस वज़़े से भी सरकार इस और सकारात पर करम बढ़ा और रितुराज इस पर ध्यान दिया गया है और जिनकी चौथी संतान है उनके लिए वाकिए बिल्कुल राहत देने वाली कवर है बहुत शुक्रिया तमाम जानकरे देने के लिए